प्रिय दर्शकों, राधे राधे, हर हर महादेव। आप सभी लोगों का sanatanasthagyan चैनल में हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। यदि आप पहली बार हमारे चैनल में आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक, कमेंट, शेयर अवश्य करना। सर्वप्रथम तो आप सभी लोगों को नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हिंदू नववर्ष 9 अप्रैल 2024 को प्रारंभ होगा। सन 2024 और विक्रम संवत 2081 की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप इस पूरे वर्ष भर स्वस्थ रहें, दीर्घायु रहें, भगवान की कृपा आपके ऊपर बनी रहे। आपने जो लक्ष्य निर्धारित किए हैं उन लक्ष्यों में आपको सफलता मिलती रहे और आपके हर कार्य में सफलता मिलती रहे। भगवान की कृपा आपके ऊपर बनी रहे और आपका मन भी भगवान के चरणों में लगा रहे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपके लिए वार्षिक फल तैयार किया गया है, जो आपकी राशि और लग्न के अनुसार भी आप देख सकते हैं, राशि के अनुसार भी देख सकते हैं। यदि आपको यदि आपको अपनी राशि मालूम नहीं है तो इसमें जो अक्षर आ रखे हैं इन अक्षरों से वृषभ राशि बनती है। इन जो नामाक्षर, जो यह नामाक्षर हैं, इनमें यदि कोई सा भी अक्षर आपके नाम का पहला अक्षर है तो आपकी यही राशि होगी। तो आइए प्रारंभ करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। तो वृषभ राशि वालों के लिए यह वर्ष बहुत ही शुभ रहने वाला है। सर्वप्रथम आपके जो राशि स्वामी हैं शुक्र, उनकी स्थिति कैसी, उनकी बात करते हैं। शुक्र ग्रह अनेक राशियों में संचरण करेंगे इस वर्ष में, और जिस समय वह उच्च के होंगे उस अवधि के लिए हम बताते हैं। 31 मार्च से और 25 अप्रैल तक शुक्र ग्रह उच्च के रहेंगे, जो कि इस समय आपके आय में वृद्धि होगी, आपको ऐश्वर्य का लाभ मिलेगा, आपकी इनकम में वृद्धि होगी और यदि आप कला के क्षेत्र में हैं तो आपको इस अवधि में प्रसिद्धि मिलने वाली है। तो यह समय आपके अनुकूल है। इस, इस समय आपको मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा भी मिलेगी और यह समय आपके लिए बहुत ही शुभ है। संतान क्षेत्र से भी आपको शुभ समाचार प्राप्त होंगे। अब जिस समय आपके राशि के स्वामी शुक्र अपने राशि में आएंगे, वृषभ राशि में, तो वह समय है 17 सितंबर 2024 से 13 अक्टूबर 2024 तक। इस समय मालव्य नामक राजयोग का निर्माण हो रहा है आपकी कुंडली में, जो कि बहुत ही श्रेष्ठ है। इस अवधि में आपको हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी, आप नए नए फैसले लेंगे, आपका वर्चस्व बढ़ेगा और आप, आपका आकर्षण बढ़ेगा। हर कोई जो आपके शत्रु होंगे वह भी आपके मित्रवत व्यवहार करेंगे। आप इस समय नए नए फैसले लेंगे तो आपके लिए बहुत ही यह समय बहुत श्रेष्ठ रहेगा। यह समय व्यापार वर्ग वालों के लिए भी श्रेष्ठ समय है। दाम्पत्य जीवन भी आपका मधुर रहेगा। तो हर प्रकार से इस शुभ समय का आप लाभ अवश्य लेना। यह बहुत ही श्रेष्ठ समय। इस मालव्य नामक राजयोग, मालव्य नामक राजयोग में ऐश्वर्य, भूमि, भवन, वाहन का सुख प्राप्त होता है। यदि आपके कोई रुके हुए कार्य हैं तो वह रुके हुए कार्य आपके इस अवधि आप निपटा सकते हैं, वह आपके पूर्ण होंगे इस अवधि में। तो शुक्र की स्थिति बहुत अच्छी है आपके लिए। अब बात करते हैं मुख्य जो तीन ग्रह हैं उनमें इस वर्ष देवगुरु बृहस्पति अपनी राशि परिवर्तन करेंगे, बाकी शनिदेव और राहु और केतु उन्हीं स्थानों पर रहेंगे जहां बैठक हैं। शनिदेव इस अवधि में कुंभ राशि में बैठे हैं, राहु मीन राशि में बैठे हैं और केतु कन्या राशि में बैठे हैं। तो सर्वप्रथम इन ग्रहों में से सबसे पहले हम बात करते हैं राहु की। राहु इस समय आपके आय स्थान पर बैठे हैं, जो आपके प्रतिद्वंदी होंगे उनको आप इस समय परास्त करेंगे। आपकी योजनाओं से आपको लाभ मिलेगा, धन लाभ के बहुत अच्छे योग बन रहे हैं इस अवधि में। रुके हुए कार्य भी आपके पूर्ण होंगे। यदि आपका पैसा कहीं फंस रखा है तो वह वापस मिलने का योग भी इस अवधि में है। अब शनिदेव की बात करते हैं। शनिदेव आपके कुंडली में शश महापुरुष नामक राजयोग का निर्माण कर रहे हैं, जो कि आपको सफलता दिलाने वाले हैं। शनिदेव आपको लाभ दिलाने वाले हैं। जहां आप कार्यरत हैं वहां पर उच्च अधिकारियों का आपको सहयोग मिलेगा, आपको लाभ मिलेगा, आपकी पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी, आपके पद बढ़ने के चांस हैं, आपका प्रमोशन होने के शुभ योग बन रहे हैं और मन चाहा ट्रांसफर भी आप कर सकते हैं इस अवधि में। तो शनिदेव आपको बहुत श्रेष्ठ फल देने वाले हैं। आपके कार्यों में सफलताएं प्राप्त होगी। भूमि, भवन, वाहन का भी सुख आपको प्राप्त हो सकता है। इस समय जो आपका सहयोग नहीं कर रहे थे उच्च अधिकारी, वह भी आपका सहयोग करेंगे, आपका वर्चस्व बढ़ेगा। और यदि देखा जाए तो वृषभ राशि के लिए तो शनिदेव कारक ग्रह हैं, आपके भाग्य के स्वामी और एक कर्म के स्वामी हैं, तो भाग्य का आपको साथ मिलेगा। आप अपनी मेहनत करते रहें, बस मेहनत करनी पड़ेगी। शनिदेव अधिक मेहनत कराते हैं, मेहनत आप करते रहें, ईमानदारी से अपना कार्य करें तो आपका आपके लिए यह समय बहुत श्रेष्ठ रहने वाला है। और जो शनि की दृष्टियां हैं वह व्यय स्थान पर पड़ रही हैं, चतुर्थ स्थान पर और सप्तम स्थान पर। तो देखो, जब इस समय आपके खर्च में वृद्धि होगी, लेकिन खर्चा भी आपके शुभ कार्य में होगा, क्योंकि अप्रैल तक देवगुरु बृहस्पति वहां बैठे, उसके बाद देवगुरु बृहस्पति राशि परिवर्तन करेंगे, तो फिर आप सोच समझकर खर्च करें, आपका खर्च शुभ कार्यों में ही होगा। तो खर्च करते समय आप सोच समझकर ही खर्चा करें और अपने माँ के स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखें। भूमि भवन का भी योग बन रहा है। दाम्पत्य जीवन में थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव बना रहेगा। यदि आप पार्टनरशिप में व्यापार कर रहे हैं तो वहां भी मतभेद की स्थिति बन रही है। व्यापार वर्ग सोच समझ कर ही कदम उठाएं और आपके लिए थोड़ा यह समय ज्यादा अच्छा नहीं बता सकते, जो शनि की दृष्टि वहां पड़ रही है। अप्रैल तक ज्यादा अच्छा नहीं बताया जाएगा। फिर उसके बाद मई में देवगुरु बृहस्पति पूर्ण दृष्टि पड़ेगी तो फिर आपके लिए बहुत ही श्रेष्ठ है। व्यापारी वर्ग पार्टनरशिप में संभल कर ही कार्य करते रहें। अब देवगुरु बृहस्पति की बात करते हैं। अप्रैल तक देवगुरु बृहस्पति आपके व्यय स्थान पर बैठे हैं, यहाँ ज्यादा अच्छे नहीं माने जाते हैं। खर्चा करेंगे आपके, लेकिन शुभ कार्य में ही आपका खर्च होगा। और जो बृहस्पति की दृष्टियां जा रही हैं वह चतुर्थ भाव में, सप्त षष्ठम भाव में और अष्टम भाव पर जा रही हैं। यदि आप भूमि भवन के बारे में सोच रहे हैं तो उसका लाभ आपको मिलने वाला है। वाहन लाभ भी मिल सकता है, क्योंकि आपका खर्च होना है तो शुभ कार्यों में ही खर्च हो सकता है। आप इस अवधि में शुभ कार्य करते रहें, धार्मिक कार्य करते रहें, धार्मिक यात्राएं भी करते रहें। अब यदि आप स्वास्थ्य से परेशान चल रहे थे तो स्वास्थ्य में आपको लाभ मिलेगा। रोग, ऋण, रिपु से परेशानियां थी तो उन परेशानियों से आप मुक्त होंगे और गुप्त शत्रुओं से भी आप बचे रहें। वैसे तो पलड़ा आप ही का भारी रहेगा, पर फिर भी वाद विवाद में नहीं फंसे। अब देवगुरु बृहस्पति एक मई को जब राशि परिवर्तन करेंगे तो आपके राशि में ही आएंगे, लग्न में आएंगे, लग्न में कारक होते हैं तो आपको शुभ फल देने वाले हैं। आपका वर्चस्व बढ़ेगा। और जो देवगुरु बृहस्पति का दृष्टियां पड़ रही हैं पंचम भाव में, सप्तम भाव में और नवम भाग्य भाव में पड़ रहे हैं, तो विद्यार्थियों के लिए यह समय बहुत ही श्रेष्ठ है। विद्या बुद्धि में आपको सफलता मिलेगी। यदि आप कोई प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी आपको सफलता मिलेगी। कोई पेपर दे रखा है तो उसमें भी आपको शुभ रिजल्ट मिलेगा। और इस अवधि में आप जो भी देंगे पेपर इत्यादि, उसमें भी आपको सफलता की योग। बस आलस्य से आपने दूर रहना, क्योंकि वहां पर राहु की दृष्टि भी पड़ रही है और वहां पर केतु भी बैठे हैं। आलस्य से आप दूर रहेंगे, पराक्रम करेंगे, मेहनत करेंगे तो समय आपके अनुकूल है। एक मई के बाद आपके अनुकूल है समय, बहुत ही श्रेष्ठ समय है आपके लिए, तो आप मेहनत करें, बहुत अच्छा रहेगा। अब जो दंपति संतान के बारे में सोच रहे हैं तो उनको संतान का लाभ भी अवश्य मिलेगा, लेकिन वहां पर केतु बैठे हैं। गुरु की उपासना करते रहें, गुरु से संबंधित दान करते रहें और केतु से संबंधित दान भी करते रहें, नहीं तो मिसकैरेज होने के भी चांस बनेंगे। पर फिर भी यदि आप धार्मिक बने रहेंगे, धार्मिक कार्य करते रहेंगे तो आपको शुभ समाचार मिलेगा, शुभ समाचार के योग है। यदि कोई प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो वह भी, उसके लिए भी आपके लिए समय अनुकूल है। और किसी के विवाह में बाधाएं आ रही थी, बार बार रुकावटें आ रही थी, तो रुकावटें अब दूर होने वाली है। विवाह का योग है आपके, श्रेष्ठ योग बन रहा है। व्यापार वर्ग के लिए भी बहुत श्रेष्ठ योग बन रहा है। एक मई के बाद बृहस्पति पूर्ण दृष्टि पड़ रही है तो आपके व्यापार में वृद्धि होगी, आपका जो व्यापार है वह बढ़ेगा, आपको लाभ मिलेगा व्यापार में। पार्टनरशिप में भी यदि आप व्यापार कर रहे हैं तो आपके पार्टनर से अच्छी बनेगी और आप दोनों को मिलकर आप दोनों को शुभ लाभ मिलेगा, व्यापार में श्रेष्ठ रहेगा। दाम्पत्य जीवन में जो उतार चढ़ाव चल रहा था उसमें कमी आएगी, आपके संबंध मधुर बनेंगे। और इस समय उच्च शिक्षा के भी योग है और धा, आप धार्मिक बने रहें। इस समय आप धार्मिक कार्यों में भी आपकी रुचि बढ़ेगी, धार्मिक स्थानों में आपकी यात्रा होगी और वह यात्रा शुभ फलदायी रहेगी। भाग्य का साथ आपको मिलेगा, पग पग पर भाग्य आपका साथ देगा, बस आपको मेहनत करनी है। कुल मिलाकर देखा जाए तो वृषभ राशि वालों के लिए भी यह समय बहुत ही श्रेष्ठ है। मैं जो कुछ उपाय बताऊंगा इन उपायों को आप करें और आपके लिए हर प्रकार से नया वर्ष कुछ नया करने का योग बना रहा है। इसीलिए आप मेहनत करें, खूब बड़े फैसले रखें, अपना लक्ष्य बड़ा रखें, तो इस समय आपको सफलता अवश्य मिलेगी। एक बात का भी ख्याल रखना है आपने, क्या माँ और पिताजी के स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखें। जो भी कार्य करें इनको पूछकर ही आप कार्य करें तो उन कार्यों में आपको विशेष सफलताएं प्राप्त होगी। और जो शनिदेव आपके लिए शश महापुरुष राजयोग का निर्माण कर रहे हैं, वह वहां पर कंटक शनि भी माने जाते हैं। थोड़ा स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखना है आपने अपने। बाकी आपके लिए यह समय बहुत ही श्रेष्ठ, बहुत ही शुभ संकेत वाला है, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अब आपने उपाय क्या करने, एक तो आप लक्ष्मी जी की विशेष पूजा करते रहें, श्री सूक्त का पाठ करते रहें, नित्य हनुमान चालीसा का पाठ करें, नित्य सूर्य अर्घ्य आपको अवश्य देनी है और शिव भगवान की आराधना भी करते रहें। शनिदेव से संबंधित दान आप प्रत्येक अमावस्या के दिन शनि राहु केतु से संबंधित दान करते रहें और चने की दाल का दान देते रहें, केले बंटवा सकते हैं आप, और हल्दी का भी दान शुभ रहेगा। बाकी अपने से बड़ों का आप आदर करते रहें, और देवालय नित्य जाते रहें, आपके लिए यह समय बहुत ही श्रेष्ठ रहने वाला है। यह मैंने इन ग्रहों की स्थितियों से बताया है। अब देखना पड़ेगा कि आपके जन्मांग में इन ग्रहों की क्या स्थिति है। यदि वह शुभ स्थान पर बैठे तो आपके लिए बहुत ही श्रेष्ठ है। यदि वह कमजोर पड़े तो आप उनको थोड़ा सा बल देना, उनका उपाय करना और आपके लिए बहुत ही श्रेष्ठ रहेगा यह समय। तो पुनः मिलेंगे दूसरे वीडियो के साथ। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर अवश्य करना। पुनः दूसरे वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव, जय बद्री विशाल।